Taste
ISRAEL vs PALESTINE. अब शायद काफी लोगों को लगे कि हम इंडियंस का क्या लेना देना इंटरनेशनल अफेयर्स से, स्पेशली इन छोटे देशों से। तो let me clear one thing, इनकी सिचुएशन काफी मामलों में हमसे रिलेट करती है, तो हमें काफी कुछ रिकॉल करने और सीखने को मिलेगा इनकी सिचुएशन और एक्सपीरियंसेस से। और घर बैठे राधे जैसी unworthy so called most awaited movie की फिक्शनल स्टोरी से आपको ये रियल बवाल सुनने में ज्यादा मजे आने वाले हैं। और इनको छोटा समझने की गलती तो बिल्कुल ना करें। वैसे इसराइल है तो इंडिया से 150 टाइम्स छोटा, पर यह हर मामलों में self dependent, liberal to economy और टेक अप टू डेटेड है, जो इसको बाकी देशों से अलग बनाती है। अगर स्ट्रेंथ साइड की बात करूं तो एक अकेली वीडियो भी कम पड़ जाएगी, सो मेन स्ट्रीम टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। As international media broadcasting pathetic side of Israel and brutal phase of Palestine, तो इस वीडियो में सारे टर्म्स की ट्रांसपेरेंसी लाने की कोशिश करूंगा और शायद तब आपको रियलाइज हो कि डीप डाउन चीजें जो दिख रही हैं वैसी है नहीं, और काफी हद तक दोनों देश अपनी जगह सही ही हैं। साथ ही साथ इनके super cool air defence system iron dome interceptor के बारे में भी जानेंगे, जो दुनिया को यह सिखाती है कि उड़ता रॉकेट हाथ में कैसे लेते हैं। मामला समझने के लिए पहले इनके ज्योग्राफिकल लोकेशन को समझना जरूरी है। बेसिकली इस मैप में येलो कलर रिप्रेजेंट कर रहा है फिलिस्तीन को एंड ग्रीन कलर इसराइल को, जो टाइम टू टाइम कॉन्फ्लिक्ट्स के बाद एवोल्यूशन के इस नतीजे पे पहुंच गया कि इसराइल जिसका एग्जिस्टेंस तक नहीं था, आज उसने फिलिस्तीन को अपने अंदर सिकोड़ कर रख दिया है। और काफी हद तक इस फसाद की जड़ ब्रिटिशर्स हैं। हमसे बेहतर ये बात कौन जान सकता है भला। 1947 में डिवाइड एंड रूल वाला हथकंडा यहाँ भी अपनाया गया और यूएन प्लान के तहत कुछ इस तरह पार्टीशन बनाया गया। अब ये पार्टीशन आपको ईस्ट वेस्ट पाकिस्तान जैसा लग रहा होगा, जो कि ब्रिटिशर्स का फ्यूचर विजन था। अब यहाँ दोनों रेड इन सर्कल में आप देख सकते हैं कि एक नैरो कनेक्टर पाथ देने के पीछे क्या ही एजेंडा हो सकता है, बजाय सीड ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स के। और सिमिलरली अगले साल ही कारगिल वार की तरह यहाँ भी दोनों देशों में वार छिड़ गई, जिसमें एक तरफ इसराइल अपने एग्जिस्टेंस के लिए तो दूसरी तरफ फिलिस्तीन अपने धरोहर के लिए लड़ रहा था। पर समहाउ इसराइल रेस्ट करता चला गया और आज इनका नक्शा कुछ वियर्ड सा ही है। अब यहाँ टील कलर में इसराइल और टुकड़ों में व्हाइट कलर्स में फिलिस्तीन बट गए, जिसमें राइट साइड वाला हिस्सा वेस्ट बैंक और लेफ्ट साइड वाला हिस्सा Gaza Strip के नाम से जाना जाता है। पर दोनों फिलिस्तीन्स में काफी फर्क है। वेस्ट बैंक वाला लॉज और नॉन वायलेंस में बिलीव करते हैं, पर Gaza Strip एक रिवेलियन मिलिटेंट कम्युनिटी HAMAS से भरा पड़ा है। और अब जो भी मेस हो रखा है इन्हीं HAMAS और इसराइल के बीच है। अब एक इंपॉर्टेंट हिस्सा जेरूसलम, जो कि वेस्ट बैंक में ही आता है।
जेरूसलम को सेंटर ऑफ वर्ल्ड भी माना गया है। अब वैसे तो ये दोनों देश की कैपिटल है, साथ ही साथ इसे दुनिया का सबसे सैक्रेड प्लेस भी माना गया है, क्योंकि अकेले इस जगह पे क्रिश्चियन एंड आर्मेनियंस के चर्चेज, ज्यूइश के होली टेम्पल्स और मुस्लिम के अल अक्सा मस्जिद, जो कि तीनों धर्मों के एक बड़े धार्मिक स्थल हैं। और जीसस क्राइस्ट का बर्थ प्लेस बेथलेहम भी जेरूसलम में ही माना जाता है। अब जिस तरह पुलवामा अटैक और भी छोटी मोटी इंसिडेंट्स के पीछे कोई स्पेसिफिक रीजन ना होकर पुराने कोर मुद्दों के कारण टर्न बाय टर्न हिसाब किताब चलता आ रहा है, ठीक उसी तरह अक्सर टाइम टू टाइम यहाँ भी चलता रहता है। अब वेस्ट बैंक वाले फिलिस्तीनी तो शांति से ही मामलों को सलट लेते हैं या हार्डली पत्थर या लाठियों से, पर HAMAS वेस्ट बैंक में भी हुई किसी भी कॉन्फ्लिक्ट को Gaza Strip से ही अपने रॉकेट बॉम्बार्डिज्म से आक्रोश करता है। पर फर्क की बात करूं तो सिंस बिगनिंग सारी लड़ाइयों में फिलिस्तीनी ने मुंह की खाई है और हरजाने में उसने हमेशा अपने वर्चस्व को ही खोया है अपनी जमीनी अधिकार के रूप में। और अब तो दोनों के बीच हाथी चींटी वाला फर्क ही है। एक तरफ इसराइल के पास वर्ल्ड की most advanced military, drones, advanced fighter jets और इंटरसेप्टर लेस एयरफोर्स, साइतेत थर्टीन और फ्लोटिला थर्टीन जैसे elite navy forces, marines, 90 plutonium based and 400 general nuclear warheads, दुनिया की सबसे खतरनाक सीक्रेट एजेंसी मोसाद और काफी कुछ है। दूसरी तरफ HAMAS, जिनकी रोजी रोटी भी फॉरेन फंडिंग पे चलती है। तो बात है ये रॉकेट लॉन्चिंग एफोर्ड कर कैसे रहे हैं? तो देखा जाए ग्लोबली सेम ही प्रोपेगेंडा चलता आ रहा है। एक बड़ा देश जो दूसरे देश से डायरेक्टली न लड़कर छोटे देश को अपने एनिमी कंट्री के खिलाफ इनडायरेक्टली सपोर्ट करता है in terms of weapons, survival and protection, जैसा कि चाइना पाकिस्तान को। ठीक उसी तरह HAMAS की भी फंडिंग ईरान, कतर और तुर्की जैसे अरब देशों से होती है। वैसे तो इसराइल का नुकसान इनके रॉकेट से नेग्लिजिबल है, पर इनके खुद के रिस्पॉन्सिव एयर स्ट्राइक्स इसराइल के सिटीजन के लिए घातक बन जाते हैं, क्योंकि बॉर्डर्स रीजन्स में ये लीस्ट डिस्टेंसेस पे एकोमोडेट करते हैं। शेख जर्राह, जो कि ईस्ट जेरूसलम के एडजेसेंट पे बसा एक शहर है, जहां लॉन्ग रनिंग डिस्प्यूट चला आ रहा है जीविश और फिलिस्तीनियों के बीच जमीनी अधिकार को लेकर, और फिलिस्तीनी की डॉक्यूमेंट्स की ऑथेंटिसिटी पे सवाल उठाते हुए उनको वहां से हटाए जाने की कोशिश की जा रही है। ऑन सिक्स में इजरायली सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर जिसमें चार फिलिस्तीनी फैमिली को वहां से अपना बसेरा हटा देने को कहा गया। अब ये हिस्सा इंटरनेशनल कोर्ट के हिसाब से भी एक क्वेश्चन रीजन है और इसी बातों पे इजरायली सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट शुरू हो गई और देखते ही देखते जीविश और फिलिस्तीनी प्रोटेस्टर्स के बीच का कन्फ्रंटेशन वायलेंट हो गया। अनफॉर्चुनेटली ये डेट कोइंसिडेंट था लाइलत अल कदर, जो कि एक इस्लामिक डे ऑफ सिग्निफिकेंस है, और Israeli national holiday Jerusalem day को। उस दिन काफी पथराव के बाद इजरायली पुलिस स्टॉर्म करती है in compound of the Al Aqsa मस्जिद। अब ये बात डिप्लोमेटिक होते होते रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से इनसेंसिटिव भी हो गई और 300 से ज्यादा फिलिस्तीनी इंजर्ड हुए, अब फोर्सेज का होली प्लेस में घुसने के कंसिक्वेंसेज आपको गोल्डन टेम्पल वाला खालसा मूवमेंट, बाबरी मस्जिद demolition, Mumbai serial bomb blast तो याद ही होगा। तो अब क्या था, वहां भी रिस्पॉन्स में 10 मई की रात को दो फिलिस्तीनी मिलिटेंट ग्रुप्स HAMAS और फिलिस्तीनी इस्लामिक जिहाद रॉकेट्स स्ट्राइक करते हैं into Israel territory from the Gaza Strip. पर ISRAEL की air defence system Iron Dome majority of rockets को इंटरसेप्ट कर लेती है। रिस्पॉन्स में ISRAEL ने भी एयर स्ट्राइक्स किए हैं। ट्विटर पे इसके काफी पिक्स एंड वीडियोस वायरल हुई हैं। अल्टीमेटली अप्रॉक्स 300 फिलिस्तीनियंस और 200 Israelis कैजुअलिटी रिपोर्ट की गई है after incident, including kids and one Indian female nurse. अब बात करूं IRON DOME की, तो ये एक ISRAEL बॉर्डर पे लगी ऑल वेदर डिफेंस सिस्टम है जो कि डेवलप की गई है Rafael advance defence systems and Israel aerospace industries के द्वारा। अब इसका काम ISRAEL टेरिटरी में आए किसी भी short range rocket artillery shells और स्ट्राइक को इंटरसेप्ट करना होता है। फिलहाल इसकी रेंज 4 टू 70 किलोमीटर है, जिसे 250 किलोमीटर तक इन्हेंस करने का काम चल रहा है। बेसिकली ये तीन कंपोनेंट्स में बना है। The first one is detection and tracking radar, जिसका काम टेरिटरी रेंज में आने वाली किसी भी एयर स्ट्राइक्स को थ्रू सेंसर्स रिकॉग्नाइज करना होता है, जिसके बाद बीएमसी यूनिट एक्टिव हो जाती है for the war with the sound of siren. और तब missile firing unit incoming rockets के टुवर्ड खुद के रॉकेट्स प्रोजेक्ट करती है, जो कि एनिमी रॉकेट के बिसाइड आते ही एक्सप्लोड कर जाती है। वैसे तो ये अमेरिकन डिफेंस सिस्टम थार जैसी ही फंक्शनल है, पर वो सिर्फ हाई एल्टीट्यूड रीजन्स में ही कैपेबल है, ना कि शॉर्ट रेंज आर्टिलरी सेल्स के लिए। खास बात यह है कि इस टेक्नोलॉजी की कॉस्टिंग काफी बजट फ्रेंडली है और ये कम्प्लीटली मूवेबल है। और एक तरह से देखा जाए तो स्ट्राइकिंग वेपन्स का रिस्पॉन्स डिफेंस में देना किसी भी कंट्री के लिए अफोर्डेबल वार साबित होता है। साथ ही सिटीजन्स को रिलैक्समेंट और अलर्टनेस भी देता है। फिलहाल ISRAEL के पास ऐसे 10 आयरन डोम्स हैं। वैसे तो इंडिया अब फोर्थ ऐसी कंट्री है जिसके पास पैड है, जो कि एक एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम है after USA, Russia and Israel. अब अगर बात की जाए गलत सही होने की, तो देखा जाए तो प्राइमरली जगह फिलिस्तीनी की थी, तो उस पे इजरायली का हक जताना गलत ही होगा। तो अगर HAMAS एक्टिविटीज कर भी रही है तो अपने हक के लिए। On the other side Israel अगर रिस्पॉन्सिव नहीं होगा तो उनकी इस डेंस पॉपुलेशन को कहाँ ही जगह मिलेगी, तो एग्जिस्टेंस बनाए रखने के लिए इसका भी एक्टिव होना जरूरी ही है। रही बात इंडिया के साथ रिलेशंस की, तो हम डायरेक्टली इन दोनों में से किसी को सपोर्ट नहीं करते हैं, पर शांति कायम रखने की नसीहत जरूर देते हैं, क्योंकि फिलिस्तीनी के खिलाफ बोलना मतलब अरब देशों से अपना ट्रेड रिलेशन खराब करना होगा। और ISRAEL के तो हम पक्के डिफेंस वेपन्स कस्टमर हैं, तो देखा जाए तो मोदी सरकार में इंडिया ने ग्लोबली अच्छे रिलेशंस बनाए हैं। इसका प्रूफ पेंडेमिक में आए ग्लोबल सपोर्ट से तो मिल ही चुका है। सो बिना कुछ बोले और किए इंडिया इन देशों से अगर कुछ सीखता है तो वही हमारे लिए अच्छा है।
Takestones.com.